यहाँ पर हमें a और b दो इंटीजर दे रखे हैं और ये एक इनइक्वालिटीज़ को सेटिस्फाई करते हैं, यानी कि zero less than a less than b, यानी कि a और b दोनों पॉजिटिव इंटीजर हैं और a b से लेस है। साथ ही साथ ये सेटिस्फाई करता है a की power b equals to b की पावर a। तो हमें बताना है यहाँ पर a और b के ऐसे कितने पेयर एग्जिस्ट कर सकते हैं कि वन कर सकता है, टू कर सकता है या इनफाइनाइट। यहाँ पर ऑप्शंस में कुछ मिस्टेक है, मैंने a और b में दोनों में वन वन लिख दिया है, तो मैं एक बार चेक कर लेता हूँ इसके ऑप्शंस में क्या है। ज़ीरो वन टू है, तो इसके ऑप्शन में आप यहाँ पर जो ऑप्शन दे रखा है उसमें चेंज कर सकते हैं। ये ऑप्शन है ज़ीरो, अब ये परफेक्ट है। तो हमें यहाँ पर a और b कितने एग्जिस्ट कर सकते हैं, यानी कि पेयर ऑफ a और b फाइंड आउट करना है, क्योंकि हम जानते हैं कि ये इक्वेशन a की पावर b और b की पावर a को सेटिस्फाई कर रहे हैं। तो मैं दोनों साइड log ले लेता हूं, तो ये होगा b log a equals to a log b। अब मैं इसको लिख सकता हूं b upon a equals to log b upon log a, और इस log वाले टर्म्स को मैं इस तरह से लिख सकता हूं log b upon a। अगर मैं लेट कर लूं b upon a को x मान लेता हूं, तो इसको मैं लिख सकता हूं x equals to log x, यानी कि आ, मैं नेक्स्ट लेट करता हूं y equals to log x। अब log का अगर हम ग्राफ देखते हैं तो वो कुछ इस तरह से जाता है। तो हमें ये देखना है कि कहाँ पर ये दोनों x और log x बराबर होंगे। तो हम इस तरह से एक y equals to x line खींचते हैं, तो आप ये देखेंगे कि ये जो कर्व है log x, इसको एक ही जगह ये इंटरसेक्ट करेगा, ओनली वन पॉइंट पर। तो वन पॉइंट पर इंटरसेक्ट करेगा, इसलिए a x क्या था, x हमारा यहाँ पर a की चॉइस आई है जहाँ पर इंटरसेक्ट करेगा उसके लिए यूनिक है x, और x क्या है b अपॉन a, यानी कि a और b सिर्फ यूनिक होगा, यानी कि ऑप्शन B यहाँ पर करेक्ट है।